आज अपने गरवाले से ज़्यादा प्यारे ससुरार वारे कभी भी देखना कि अगर गर में बाप बीमार पड़ा हो गर में बाप बीमार और पिता कहते है अपने बेटा से कि बेटा चले जाओ और जाए कि निक डॉक्टर के पास समय दवाई ले आओ आज बेटा जाए जाए डॉक्टर के पास में तब तक सासुरार वां नहीं करते हैं कि है जिन की क्रपा से ये जीवन कि है जिन की क्रपा से ये जीवन हम उनकी क्रपा को भूली गए कि है जिन की क्रपा से ये जीवन सब्दों कर बर्बर्ण कि है जिन की क्रपा से ये जीवन हम उनकी क्रपा को भूली गए सालीका जनन दिन यादि रहा लिखा सालीका जनन दिन यादि रहा लिखा सापा सी कवाई गूली गए सालीका जनन दिन यादि रहा लिखा सालीका जनन दिन दिन यादि रहा लिखा सापा से ये जीवन हम उनकी क्रपा को भूली गए और सालीका जनन दिन यादि रहा लिखा कि मौता पिता से हमारा ये जीवन है अगर मौता पिता नहीं होते हैं तो हम नहीं होते हैं लेकिन आज की संताने क्या करती हैं कि अपने मौता पिता को भूल करके अपने महराज अगर बाप बीमार है पाप केदा है बेटा चले जाओ डॉक्तर से दवाई में आओ जाएगा ने न डॉक्तरों के पास और जॉने के बाद में जू पास आऊचो सारी को फोनाई हो जीजा जनम दिना है निकाई जाई हो तो दवाई तो हुई दूली है जीजा सुसरार में पहुचे पिताओ भीमार इसलिए बताया कि जीवन में कभी भी अपने मात्मापिता को नहीं भूलना चाहिए तो दूलीया में लाखो जो पित्रमत्र के जीतने है को दूलीया में लाखो जाई जाई है जो पित्रमत्र के जीतने है को दूलीया में लाखो जो आई जो जो आई जो दूलीया में लाखो जो जो पित्रमत्र के जीतने है जीवन में जितना हो सके उतना मावाप का सम्मान करना सिखो क्योंकि अगर गर में आप मौता-पिता का सम्मान करोगे अगर जिस गर में माता-पिता फुस तिखाई दे जाएं तो समझ लेना वो गर गर नहीं वो एक सुवर गया सुवर गर और जिस गर में माता-पिता रोते तिखाई दे जाएं समझ लेना कितने भी तीरत करना, कितने भी वगवान की पूजा करना, उस घर में कभी वगवान का बास नहीं होगा, अब वो घर गर नहीं होता है, जिस घर में मादा पिता की सेवा नहीं होती, जिस घर में मादा पिता की सेवा नहीं होती, जिस घर में मादा पिता की सेवा होती है, जिस गर में बाप फसते मुश्कराते हुए नजर मुपा ऑँ उस भेटा को मंदर जाने की जरूरत नहीं क्योंकि माताइब कर